दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए बताएंगे इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच जो लास्ट ओडीआई मुकाबला खेला जाना है, तीसरा ओडीआई मुकाबला है, इस मुकाबले के लिए प्लेइंग इलेवन कैसे बनाना है। तो सबसे पहले तो आपके लिए हम बता दें कि जो दूसरा ओडीआई मुकाबला खेला था वह बारिश की वजह से पूरा नहीं हो पाया था। तो यहाँ पर जो तीसरा ओडीआई मुकाबला खेला जाना है इस पर भी बारिश का साया है। तो हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है कि हमारे लिए जो प्लेयर्स लेना है वो टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स लेना, मतलब कि जो आगे बैटिंग करने के लिए आए ऐसे प्लेयर्स अपनी टीम में शामिल करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप सभी ने देखा कि दूसरी ओडीआई मुकाबले में शिखर धवन और शुभमन गिल बैटिंग करने के लिए आए थे। तो उसके बाद आना था श्रेयस अय्यर के लिए, उसके बाद आते कौन, सूर्य कुमार यादव या फिर यहाँ पर संजू सैमसन। लेकिन दोस्तों बारिश की वजह से जब मैच कम ओवर का हुआ, उनतीस ओवर का, तो यहाँ पर एक बैट गिरने के बाद यहाँ पर बैटिंग करने के लिए कौन आए थे, यहाँ पर सूर्य कुमार, मतलब यहाँ पर श्रेयस अय्यर ना आकर यहाँ पर सूर्य कुमार यादव एक विकेट गिरने के बाद बैटिंग करने के लिए आए थे। मतलब या फिर बारिश होती है इस मुकाबले में तो हो सकता है कि यहाँ पर कि सूर्य कुमार यादव तीसरे नंबर पर बैटिंग करने के लिए आए और तो इसलिए हमारे जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं उन्हीं के लिए शामिल करना है। इस वीडियो में आपके लिए हम बना के देंगे ब्लिंक प्लेइंग में, तो वीडियो के लिए स्किप नहीं करना है। दोस्तों यदि चैनल पर नए हैं तो वीडियो के लिए लाइक और चैनल के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं एवरेज स्कोर। जो एवरेज स्कोर दो सौ बारह का है, मतलब ये बॉलिंग पिच आप फाइनली देख सकते हैं बॉलिंग पिच है, क्योंकि यहाँ पर वनडे में दो सौ बारह का एवरेज स्कोर है तो बॉलिंग पिच ही होगी, तो हम उसी के हिसाब से प्लेयर चूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं विकेट कीपर। विकेट कीपर में है T Latham, Sanju Samson, D Conway और ऋषभ पंत। तो यहाँ पर टी लेथम की बात कर लेते हैं। इन्होंने यहाँ पर पिछले मुकाबले में ओडीआई में शानदार एक सौ पैंतालीस रन की पारी खेली थी। तो लेकिन यहाँ पर हम यहाँ पर टी लेथम के लिए शामिल नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर टी लेथम विकेट कीपर हैं, वो बहुत नीचे बैटिंग करने के लिए आए। उस मुकाबले में हुआ क्या था कि यहाँ पर टी लेथम न्यूजीलैंड के जल्दी जल्दी विकेट हो गए थे, तो यहाँ पर इन्हें मौका मिल गया था बैटिंग करने का, तो इन्होंने शानदार इनिंग खेली थी। तो आप अपने हिसाब से इन्हें शामिल कर भी सकते हैं। इन्होंने दो सौ पॉइंट दिए थे, तो हम तो यहाँ पर आ, लेकिन हम आज की प्लेइंग इलेवन में इन्हें छोड़ देते हैं। इन्होंने पिछले जो मुकाबला खेला गया था, पहला ओडीआई मुकाबला, एक सौ पैंतालीस रन की शानदार इनिंग खेली थी एक सौ चार बॉलों पर। लेकिन दोस्तों यह बहुत नीचे बैटिंग करने के लिए आए थे, तो ऐसा हो भी सकता है कि इन्हें बैटिंग करने का मौका मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है। तो आप अपने हिसाब से इन्हें शामिल भी कर सकते हैं, लेकिन हम अपनी प्लेइंग इलेवन इन्हें छोड़ देंगे। इसके बाद संजू सैमसन, संजू सैमसन के लिए तो उतना मौका मिल ही नहीं पाता है, आपने देखा, क्योंकि ऋषभ पंत इन, इनसे ऊपर बैटिंग करने के लिए आते हैं और श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, शिखर धवन और शुभमन गिल, बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। तो संजू सैमसन के लिए तो मौका ही नहीं मिल पा रहा, तो हम संजू सैमसन भी छोड़ देते हैं। आप अपने हिसाब से शामिल कर सकते हैं। और डी कॉनवे, डी कॉनवे यहाँ पर फॉर्म में तो नहीं है अभी, लेकिन ओपनिंग करने के लिए आते हैं, लेकिन यहाँ पर शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं डी कॉनवे। तो हम यहाँ पर डी कॉनवे के लिए शामिल करेंगे। और इसके बाद ऋषभ पंत, ऋषभ पंत के लिए भी छोड़ देंगे, बहुत नीचे बैटिंग करने के लिए तो फॉर्म में नहीं है ऋषभ पंत, इन्होंने इकतालीस पॉइंट मैच दिए हैं, तो हम यहाँ पर ऋषभ पंत के लिए भी छोड़ देंगे। सिर्फ हम यहाँ पर डी कॉनवे के लिए शामिल करेंगे क्योंकि यह बॉलिंग पिच है फाइनली, तो हम बॉलर्स और ऑलराउंडर पर ज़्यादातर यहाँ पर फोकस करेंगे। तो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, लेकिन हमारी प्लेइंग इलेवन में सिर्फ यहाँ पर डी कॉनवे शामिल रहेंगे। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं बैट्समैन की। बैट्समैन में है शिखर धवन, केन विलियमसन, सूर्यकुमार यादव, श्रेयस अय्यर, जी फिलिप्स और शुभमन गिल। बहुत सारे ऑप्शन हैं यहाँ पर बैटिंग में। तो सबसे पहले शिखर धवन। शिखर धवन ने पिछले मुकाबले में बस अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन दूसरे मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाए। केन विलियमसन हर मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। सूर्य कुमार यादव, इनका तो कहना ही क्या है। सूर्य कुमार यादव की बात कर लेते हैं। सूर्य कुमार यादव लाजवाब बैट्समैन हैं। आपने देखा दूसरे ओडीआई मुकाबले में ऐसा लग रहा था जब शिखर धवन आउट हो गए तो उसके बाद सूर्य कुमार यादव के लिए मौका मिला था बैटिंग करने का, क्योंकि यह मैच 50 ओवर से कम का कर दिया गया था बारिश की वजह से। तो सूर्य कुमार यादव ने शानदार ऊपर बैटिंग करने के लिए आए थे, तो शानदार बैटिंग की थी। लग रहा था शायद 10-20 गेंद और खेल लेते हैं तो शायद सेंचुरी मार देते, यदि 30-40 बॉल और खेलने के लिए मिल जाती, लेकिन यहाँ पर बारिश की वजह से मैच नहीं हो पाया। लेकिन इस मुकाबले में हो सकता है कि ऊपर बैटिंग करने के लिए आएँ और शानदार परफॉर्मेंस करें। तो यहाँ पर Surya Kumar Yadav dream eleven game changers हो सकते हैं आज के कैप्टन वाइस कैप्टन। और शिखर धवन की बात कर लेते हैं। शिखर धवन ने फिर सिर्फ एक ही मुकाबले में परफॉर्मेंस किया है, तो आप शिखर धवन के लिए छोड़ भी सकते हैं, शामिल भी कर सकते हैं। तो हम शिखर धवन के लिए शामिल कर लेंगे और सूर्य कुमार यादव के लिए और केन विलियमसन के लिए, तीनों बैट्समैन के लिए हम शामिल कर लेंगे। और श्रेयस अय्यर के लिए अभी हम छोड़ देते हैं और जी फिलिप्स के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद शुभमन गिल है एक ऑप्शन और एफ अलान, दो ऑप्शन और हम भी बैटिंग में और जी फिलिप्स, तो आप अपने हिसाब से शामिल कर सकते हैं। हमने दो दो बैट्समैन अभी शामिल कर लिए, जिसमें यहाँ पर सूर्य कुमार यादव और यहाँ पर शिखर धवन और यहाँ से डी कॉनवे और केन विलियमसन। इसके बाद श्रेयस अय्यर हैं, जी फिलिप्स हैं, शुभमन गिल और एफ अलेन। तो हम एफ अलेन के लिए शामिल करेंगे क्योंकि एफ अलेन ओपनिंग करने के लिए आते हैं। पिछले मुकाबले में पचास पॉइंट दिए थे, जो पहला ओडीआई मुकाबला खेला गया था उसमें पचास पॉइंट दिए थे और दूसरे में बैटिंग करने का मौका ही नहीं मिला क्योंकि बारिश की वजह से एक पारी भी नहीं हो पाई थी। तो एफ अलान एक अच्छा ऑप्शन है, ओपनिंग करने के लिए आते हैं डी कॉनवे के साथ। और शुभमन गिल, शुभमन गिल यहाँ पर बैटिंग में कुछ अच्छा तो कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि धीमी बैटिंग कर रहे हैं, लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा कर रहे हैं हर हर मुकाबले में। तो हम शुभमन गिल के लिए शामिल कर लेते हैं। शुभमन गिल, सूर्य कुमार यादव और शिखर धवन और एफ अलान, बस तीनों के लिए हम शामिल करेंगे। इसके बाद दोस्तों ऑलराउंडर, ऑलराउंडर में है डी मिचेल्स और Shardul Thakur, Mitchell Santner, M Bracewell, Deepak Hooda और सुंदर। बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं डी मिचेल्स की। यह बहुत ही शानदार ऑलराउंडर हैं न्यूजीलैंड की ओर से, तो हम इन्हें ज़रूर शामिल कर लेंगे। और इसके बाद शार्दुल ठाकुर, तो शार्दुल ठाकुर तो कुछ खास नहीं कर पा रहे। पहले जो मुकाबला खेला उसमें नौ ओवर में एक ही विकेट हासिल किया था और बैटिंग में कुछ खास नहीं कर पा, तो हम शार्दुल ठाकुर के लिए छोड़ देंगे। और इसके बाद मिचेल सेंटर, मिचेल सेंटर भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं यहाँ पर, ना तो इन्होंने टी ट्वेंटी में कुछ परफॉर्मेंस किया, ना तो ओडीआई में एक भी विकेट नहीं मिल पा रहा है इन्हें, ना तो बैटिंग में कुछ खास कर पा रहे हैं, तो हम यहाँ पर मिचेल सेंटर के लिए भी छोड़ देते हैं। इसके बाद एम ब्रेसवेल, शानदार यहाँ पर ये ऑलराउंडर हैं एम ब्रेसवेल, बैटिंग भी बहुत ही लाजवाब करते हैं और बॉलिंग भी, तो हम यहाँ पर एम ब्रेसवेल के लिए भी शामिल कर सकते हैं। दीपक हुडा और सुंदर, तो दीपक हुडा एक बहुत ही शानदार यहाँ पर ऑलराउंडर है। आपने देखा जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था हार्दिक पांड्या की कैप्टनसी में चार विकेट लिए थे दीपक हुडा ने यहाँ पर एक ही मुकाबले में। और यहाँ पर सुंदर, इन्हें पहला मुकाबला खेलने के लिए नहीं मिला था दीपक हुडा के लिए। और सुंदर ने पिछले मुकाबले में बैटिंग अच्छी की थी, लेकिन यहाँ पर बॉलिंग में एक भी विकेट नहीं मिला था दस ओवर में। लेकिन यह बॉलिंग पिच है तो हो सकता है यहाँ पर विकेट मिल जाए यहाँ पर सुंदर के लिए, लेकिन यहाँ पर दीपक हुडा के लिए हम शामिल करेंगे, सुंदर के लिए छोड़ देंगे। तो हम दीपक हुडा के लिए शामिल कर लेते हैं। तो हमने दो ऑलराउंडर शामिल कर लिए, जिसमें यहाँ पर न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर डी मिचेल्स और यहाँ पर दीपक हुडा टीम इंडिया की ओर से। तो हमने इसके बाद हम बॉलर चूज़ करेंगे। बॉलिंग में है Yuzvendra Chahal, Tim Southee, Deepak Chahar, Arshdeep Singh, Ferguson, M Henry, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो यहाँ पर युजवेंद्र चहल की बात कर लेते हैं। अभी तक युजवेंद्र चहल ने एक भी विकेट नहीं मिला था पिछले मुकाबले में, तो इतना कुछ खास नहीं कर पाए, इनकी पिटाई अच्छी हुई थी, तो हम युजवेंद्र चहल के लिए छोड़ देते हैं। भले ही ये बॉलिंग पिच हो, लेकिन हम युजवेंद्र चहल के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि ये पिच है जो बॉलिंग पिच है पेसर बॉलर के लिए है, तो यहाँ पर स्पिन बॉलर की उतनी खास मदद नहीं मिलने वाली। इसके बाद टिम साउदी, टिम साउदी ने पिछले मुकाबले में इक्यासी पॉइंट दिए थे, तो हम टिम साउदी के लिए शामिल कर लेंगे। अच्छे पेसर बॉलर हैं टिम साउदी, तो हम टिम साउदी के लिए शामिल कर लेते हैं। इसके बाद दीपक चहर, दीपक चहर के लिए मौका मिला था पिछले ओडीआई मुकाबले में, लेकिन बारिश की वजह से यहाँ पर मैच नहीं हो पाया। तो यहाँ पर यदि इस मुकाबले में मौका मिलता है तो आप यहाँ पर शामिल कर भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद अर्शदीप सिंह, अर्शदीप सिंह ने यहाँ पर कुछ खास नहीं कर पाए, तो अर्शदीप सिंह के लिए हम छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि यह बॉलिंग पिच है तो आप शामिल भी कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं हम शामिल करेंगे, सिर्फ यहाँ पर टिम साउदी के लिए शामिल करेंगे। इसके बाद क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन हैं, फर्गूसन हैं, उमरान मलिक हैं। इसके बाद फर्गूसन, फर्गूसन की रिकॉर्ड की बात कर रहे हैं, इन्होंने 103 पॉइंट दिए हैं अभी तक एक मुकाबले में, तो हम फर्गूसन के लिए शामिल कर लेंगे। अच्छे पेसर बॉलर हैं न्यूजीलैंड की ओर से। इसके बाद न्यूजीलैंड के एक और बॉलर एम हेनरी, इन्होंने पिछले मुकाबले में एक विकेट लिया था, शानदार बॉलिंग की थी, तो अभी तो हम इन्हें छोड़ देते हैं। यहाँ पर कुलदीप यादव के लिए शायद मौका मिलना मुश्किल है और ए मलान, इन्हें भी हम छोड़ देंगे अभी। इसके बाद उमरान मलिक, इन्होंने पिछले मुकाबले में शानदार बॉलिंग की थी और दो विकेट हासिल किए थे, तो हम उमरान मलिक के लिए शामिल करेंगे क्योंकि ये बहुत शानदार बॉलर्स है और फाइनल ये कि ये बॉलिंग पिच है, तो यहाँ पर इनका परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार होने वाला है, तो हम यहाँ पर उमरान मलिक के लिए शामिल कर लेते हैं। तो फर्गूसन और उमरान मलिक दोनों बॉलर्स के लिए शामिल कर लेते हैं और यहाँ पर टिम साउदी के लिए। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर हमारी प्लेइंग इलेवन बन चुकी है, जिसमें यहाँ पर D Conway, F Allan, Kane Williamson, Shikhar Dhawan, Suryakumar Yadav, Shubman Gill, Deepak Hooda और डी मिचेल्स और फर्गूसन और यहाँ पर टिम साउदी और उमरान मलिक। पांच प्लेयर्स टीम इंडिया के, छः प्लेयर्स न्यूजीलैंड के। इसके बाद दोस्तों हम कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ कर लेते हैं। कैप्टन में सबसे ज़्यादा बना गया है वो है शुभमन गिल सत्रह प्रतिशत और सूर्य कुमार यादव के लिए यहाँ पर तेईस प्रतिशत बनाया गया है। तो हम तो कैप्टन रखेंगे यहाँ पर सूर्य कुमार यादव, बहुत ही लाजवाब बैट्समैन हैं, आपने पिछले मुकाबले में देखा बहुत ही शानदार बैटिंग कर रहे थे, लेकिन बारिश की वजह से पूरा मुकाबला नहीं हो पाया। तो यहाँ पर सूर्य कुमार यादव हो सकता है कि ऊपर बैटिंग करने के लिए, जैसे कि पिछले मुकाबले में सूर्य कुमार यादव शिखर धवन के बाद बैटिंग करने के लिए आए थे, मतलब एक विकेट गिरने के बाद जो श्रेयस अय्यर के लिए आना था, लेकिन सूर्य कुमार यादव के लिए मौका मिला। तो हो सकता है इस मुकाबले में भी ऐसा ही हो। तो यहाँ पर सूर्य कुमार यादव यदि यहाँ पर दस ओवर खेल लेते हैं, बीस ओवर मतलब पचास साठ बॉल खेल देते हैं तो आराम से सेंचुरी मार लेंगे। तो यहाँ पर ड्रीम इलेवन गेम चेंजर्स ही बन जाएंगे सूर्य कुमार यादव। तो हम सूर्य कुमार यादव के लिए कैप्टनसी में शामिल कर लेते हैं। और वाइस कैप्टन में डी कॉनवे हैं और केन विलियमसन, बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो हम वाइस कैप्टन में रहेंगे यहाँ पर केन विलियमसन के लिए। अच्छा ऑप्शन है केन विलियमसन, पिछले मुकाबले में इन्होंने जो मुकाबला खेला गया था शानदार 111 पॉइंट दिए थे, तो चौरानवे रन की शानदार इनिंग खेली थी, लेकिन यह बॉलिंग पिच है, तो बॉलिंग पिच के हिसाब से यहाँ पर एक और ऑप्शन हो सकते हैं यहाँ पर टिम साउदी और फर्गूसन, इन्हें भी आप शामिल कर सकते हो दीपक हुडा के लिए। लेकिन यहाँ पर केन विलियमसन एक अच्छा ऑप्शन है वाइस कैप्टन में, तो हम केन विलियमसन के लिए शामिल कर लेते हैं यहाँ पर वाइस कैप्टन में। तो तो दोस्तों यहाँ पर फाइनली हमारी प्लेइंग इलेवन बन चुकी है, इसमें कैप्टन सूर्य कुमार यादव और वाइस कैप्टन केन विलियमसन। एक और ऑप्शन है यहाँ पर कैप्टन में शुभमन गिल, हर मुकाबले में अच्छी इनिंग खेल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन हमारी प्लेइंग इलेवन में कैप्टन सूर्य कुमार यादव रहेंगे, वाइस कैप्टन केन विलियमसन।
बाकी आप दीपक हुडा के लिए भी एक वाइस कैप्टन में अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। बॉलिंग पिच है ये, तो यहाँ पर बॉलिंग भी अच्छी कर सकते हैं दीपक हुडा। पिछले आपने टी ट्वेंटी में देखा चार विकेट हासिल किए थे और बैटिंग भी शानदार कर सकते हैं, तो दीपक हुडा भी एक अच्छे ऑप्शन है और उमरान मलिक भी अच्छे ऑप्शन है वाइस कैप्टन में। तो दोस्तों हमारी प्लेइंग इलेवन बन चुकी है, आशा करते हैं कि आप सभी इस प्लेइंग इलेवन से दोस्तों विनिंग करेंगे। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।